सभी दोस्तों का chanakya Niti यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आइए दोस्तों, जो हमारे नेक्स्ट प्रश्न है उनको मॉक टेस्ट के रूप में करते हैं। तो हमने कर लिए हैं छह सौ नब्बे प्रश्न मॉक टेस्ट के रूप में और इन क्वेश्चनों को हमने विद डिटेल में भी किया हुआ है। तो अगर अभी तक आपने हमारी एक भी क्लास नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए और पहले प्रश्न से प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए। अगर आपको इन्हीं क्वेश्चनों की पीडीएफ की ज़रूरत है तो जो नीचे नंबर दिया गया है आप उस पर मैसेज कर दीजिए, तो आपको बिल्कुल फ्री पोस्ट पीडीएफ दी जाएगी। सिर्फ आपका काम है, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्लास को शेयर कर दीजिए। तो आज के क्वेश्चनों को मॉक टेस्ट के रूप में करते हैं। तो आज का हमारा छः सौ इक्यानवे नंबर क्वेश्चन आता है, देख लीजिए भाई, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। हरियाणा के किस जिले को पहले अब्दुल्लापुर के नाम से जाना जाता था? यानी हरियाणा के ऐसे कौन से जिले का जो नाम है भाई प्राचीन नाम दिया गया है, तो कौन से जिले का अब्दुल्लापुर नाम दिया गया है प्राचीन? पानीपत, फतेहाबाद, फरीदाबाद, यमुनानगर। अब्दुल्लापुर नाम किसका नाम था भाई? पानीपत का या फतेहाबाद का या फरीदाबाद का या यमुनानगर का? तो ये क्वेश्चन आपके सामने है, क्योंकि एक क्वेश्चन यहाँ से आपके एग्जाम में लाजमी बनता है, चाहे आप हरियाणा ग्रुप डी की तैयारी करें या हरियाणा के किसी भी एग्जाम की तैयारी करें। तो भाई ये आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की जो सीरीज चली हुई है, इसमें आप अपना मॉक टेस्ट भी लगाएं, आप विद डिटेल भी क्वेश्चनों को देखें, क्योंकि पिछली परीक्षाओं का निचोड़ है जो काफ़ी बच्चे डिमांड करे थे, उन्हीं की बेस पे हमने दोबारा से शुरू किए हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है भाई, हरियाणा के मुख्य न्यायाधीशों में से निम्नलिखित में से कौन उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नहीं बना? चार ऑप्शन दिए गए हैं भाई, कौन है जो उच्चतम न्यायालय का न्यायाधीश नहीं बना है, ये क्वेश्चन पूछा है। बना है ये भी पता होना चाहिए, नहीं बना है ये आप तभी पता कर पाएंगे जब आपको ये पता होगा कि कौन कौन हमारे जो क्या है हरियाणा का जो उच्च न्यायालय है तो उसके न्यायाधीश रह चुके हैं। तो न्यायमूर्ति रंजन गोगोई या न्यायमूर्ति तीरथ सिंह ठाकुर, न्यायमूर्ति या हृदयनाथ सेठ या न्यायमूर्ति वीरास्वामी रामास्वामी। तो बताओ भाई कौन हरियाणा के उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश नहीं बने? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपके सामने, तो बताना भाई यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बनेगा बनेगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करना। हरियाणा के उत्पादन में प्रथम स्थान है भाई किसका है? काष्ठ फल का, मसाले का, बंद गोभी का, बटन मशरूम का। तो बताना भाई हरियाणा के उत्पादन में प्रथम स्थान किसका है? तो या काष्ठ फल का या मसाले का या बंद गोभी का या बटन जो मशरूम, मशरूम में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है पता होना चाहिए भाई। ट्रैक्टर में सर्वाधिक उत्पादन करने वाला जिला कौन सा है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में बनते हैं, तो बिल्कुल इंपॉर्टेंट प्रश्न है। हरियाणा के उत्पादन में प्रथम स्थान रखने वाला जिला कौन सा है भाई, तो बताना कौन सा है, जिला भी बताना भाई, और किसका उत्पादन रखता है ये ये भी बताना है।
तो भाई ये आपके लिए है very very important question. Haryana का राज्य पक्षी, हरियाणा का राज्य पक्षी। अगर आप ईमानदारी से इसमें प्रैक्टिस करते हैं, जिन बच्चों ने भी डिटेल क्वेश्चन किए हुए हैं, तो भाई आप अपना ईमानदारी से स्कोर बताएंगे, क्योंकि कुछ क्वेश्चनों के आंसर आपके सामने सौ भी हो जाते हैं ना, तो आपने प्रैक्टिस की होगी, आप अपना सौ परसेंट देना भाई। हरियाणा का राज्य पक्षी कौन सा है? बिना ऑप्शन बता सकते हैं हरियाणा का राज्य पक्षी कौन सा है? बिल्कुल आसान है भाई, हरियाणा का राज्य पक्षी बताओ। हरियाणा का प्रसिद्ध खिलाड़ी भाई ओम प्रकाश कराना कहाँ से जुड़ा हुआ है ये भी बताइए भाई, कहाँ से संबंधित है ये बताना है, और कौन से गेम से संबंधित है ये भी बताना है, ठीक है ना भाई। ओम प्रकाश कराना कौन से खेल से जुड़ा हुआ है भाई? Cricket, shot put, badminton, hockey. Very very important person. निम्नलिखित में से किसने हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में कार्य नहीं किया? किया हुआ है और नहीं किया हुआ, ठीक है ना, किया हुआ ये पता होगा तभी आप ये जवाब दे पाएंगे किसने मुख्यमंत्री के रूप में कार्य नहीं किया है। छोटूराम, ओम प्रकाश चौटाला, चौधरी देवीलाल, बनारसी दास गुप्ता। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री के रूप में किसने कार्य नहीं किया? बिल्कुल आसान प्रश्न है। निम्नलिखित में से हरियाणा के कौन से जिले में भाई तांबे का उत्पादन होता है? हरियाणा का कौन सा जिला भाई तांबे में धनी है, तांबे का उत्पादन करता है? महेंद्रगढ़, करनाल, हिसार, रेवाड़ी। तो तांबे में अग्रणीय जिला पूछ लिया है, बताओ भाई तांबे में अग्रणीय जिला कौन सा है? हरियाणा की स्टील नगरी किसको बोलते हैं भाई? गुरुग्राम, हिसार, भिवानी, कैथल। तो हरियाणा की स्टील नगरी, पीतल नगरी बताना भाई कौन सी है, ठीक है ना। ये क्वेश्चन आपके आते हैं भाई जो हरियाणा के जिलों के उपनाम है, एक प्रश्न यहाँ का आपका जरूर बनेगा। हरियाणा से प्रकाशित होने वाला प्रथम हिंदी समाचार पत्र, एक उर्दू समाचार पत्र पूछा जाता है, एक आपसे पूछ लिया हरियाणा का प्रथम हिंदी समाचार पत्र कौन है भाई, बताओ कौन सा है? जगबानी, हरिभूमि, जैन प्रकाश, अमर उजाला। तो हरियाणा से प्रकाशित होने वाला प्रथम हिंदी समाचार पत्र, अगर आपको इनके अनुसार विद डिटेल देखने हैं जो नीचे व्याख्या दी गई है वो आप हमारी शुरू से स्टार्टिंग से क्लास देख सकते हैं, हमने बिल्कुल एनालाइज किया हुआ है। अगर आपको पीडीएफ की जरूरत है तो भाई मैसेज कर देना, सिर्फ आपका काम है चैनल को सब्सक्राइब करना, पीडीएफ आपको मिल जाएगी जब भी हम आपके मैसेज को सीन करेंगे। बिल्कुल फ्री पोस्ट पीडीएफ है भाई। कई बच्चे पूछते हैं कि सर पेड है या फ्री है, तो बिल्कुल फ्री दी जा रही भाई आपको पीडीएफ। छच्चर सूत्र में हिमाचल प्रदेश के इस जिले को हरियाणा का भाग प्रस्तावित किया गया था। कौन से जिले को भाई हरियाणा का हिस्सा बताया गया था? हिमाचल प्रदेश का ये जिला है। तो बरनाला, शिमला, सोलन, बिलासपुर। तो कौन सा जिला था भाई जो हिमाचल प्रदेश का जिला था, लेकिन हरियाणा का हिस्सा बताया गया था सच्चर सूत्र में, सच्चर फार्मूला में।
समालखा हरियाणा के किस जिले की तहसील है भाई? बिल्कुल आसान है। अगर हमारे जो दादा दादी हैं उनसे पूछे ना समालखा कहाँ पे पड़ता है, वो झट से जवाब दे देंगे समालखा उस जिले में आता है। तो समालखा हरियाणा के कौन से जिले की तहसील है? महेंद्रगढ़, सोनीपत, पानीपत, करनाल। हरियाणा में प्रतिवर्ष वृक्ष दिवस मनाया जाता है, किस तारीख को हम वृक्ष दिवस मनाते हैं? पंद्रह जुलाई, पंद्रह मई, पंद्रह जून, पंद्रह अगस्त। बताना भाई वृक्ष दिवस किस तारीख को मनाते हैं। दूरदर्शन केंद्र भाई हरियाणा में एकमात्र कार्यक्रम निर्माण केंद्र कहाँ पे है? एकमात्र निर्माण केंद्र दूरदर्शन केंद्र है जो फरीदाबाद, हिसार, गुरुग्राम, अंबाला। हरियाणा में शक्ति उत्पादन के लिए उत्तरदायी भाई, शक्ति उत्पादन, पावर का उत्पादन करने के लिए उत्तरदायी कौन सी चीज़ है? हरियाणा विद्युत सुधार आयोग, हरियाणा राज्य विद्युत बोर्ड, हरियाणा शक्ति उत्पादन कंपनी लिमिटेड या फिर हरियाणा विद्युत प्रसारण निगम लिमिटेड। बताइए भाई सही जवाब क्या होगा। पावर यानी बिजली से संबंधित मिलेगा ये आपको। नेक्स्ट आ गया भाई, हरियाणा में पहली हवाई पट्टी कब बनी? जब क्या है अंबाला एयर फोर्स स्टेशन स्थापित हुआ। तो कहाँ कहाँ पे ये? अंबाला में। तो ये कब बनी थी भाई? उन्नीस सौ अड़तालीस में, उन्नीस सौ पचपन में, उन्नीस सौ चौंसठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में। तो बताओ भाई कब बनी है। हरियाणा में मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र, सभी प्रजनन केंद्र हमने पढ़ चुके हैं। स्पेशल आपको मेरी पीस के साथ विद डिटेल में वीडियो भी मिलेगी। जितने हमारे हरियाणा में प्रजनन केंद्र हैं वो हमने एक वीडियो में भी किए हुए हैं, अगर आप प्ले लिस्ट में जाकर देखेंगे। और एक और आपको बात बताता हूँ, हरियाणा के बाईस के बाईस जिले हमने किए हुए हैं। वन लाइनर हरियाणा जी के काफ़ी क्वेश्चन किए हुए हैं, एमसीक्यू किए हुए हैं, तो आप हमारे पीछे की क्लास भी देख सकते हैं, इस सीरीज को भी आप देख सकते हैं। हरियाणा में मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र कहाँ पे मिलेगा भाई आपको? झाबुआ में, कुरुक्षेत्र में, भिवानी में, पिंजौर में। बिल्कुल भाई वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो देखो भाई ये वाल्डा में पूछा गया था जो दो हज़ार इक्कीस को हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन ने एग्जाम लिया है। निम्नलिखित में से हरियाणा के किस जिले में सबसे कम ग्राम पंचायत है? और अभी अभी जो आपके सी टी मेंस के ग्रुप छप्पन और सत्तावन के एग्जाम हुए उसमें भी ये क्वेश्चन आ चुका है। तो इसलिए कहता हूँ मैं, एक बार आप हरियाणा की पिछली परीक्षाओं के क्वेश्चन को जरूर देखना। और हरियाणा ग्रुप डी का एग्जाम तो आपका एनटीए लेगी, एनटीए आपके एग्जाम में से आए हुए क्वेश्चन पूछती है। अगर आपने सीटी कॉमन पेपर दिया जो आपका स्टार्टिंग का सीटी हुआ था उसमें हरियाणा जी के किस लेवल की पूछी थी, हरियाणा की राजधानी पूछ ली, ऐसे क्वेश्चन आए थे भाई, हरियाणा कब बना, ये क्वेश्चन आते हैं, इसलिए मैं ये क्वेश्चन करवा रहा हूँ ताकि एक बार आप इनको अच्छी तरीके से प्रैक्टिस कर लें और आपके लिए जो हरियाणा जीके है वो काफ़ी यूजफुल रहेगी। जब आपके नए क्वेश्चन भी आएंगे वो भी आपको आसानी से याद हो जाएंगे। तो निम्नलिखित में से हरियाणा के किस जिले में भाई सबसे कम ग्राम पंचायत है? पंचकुला, गुरुग्राम, रोहतक, फरीदाबाद। और मैं ज़्यादातर क्वेश्चन तो कम्युनिटी में भी डालता रहता हूँ। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेली आप कम्युनिटी के तीन या चार पाँच जितने भी क्वेश्चन डालते हैं और कोई भी अर्जेंट जो इन्फॉर्मेशन आती है वो भी आपको मिलती है, तो वो भी आप देख सकते हैं, प्रैक्टिस कर सकते हैं। हरियाणा में एकमात्र सदा नीरा नदी, सदा बहने वाली नदी कौन सी है? घग्गर, आकरा, यमुना, मारकंडा। तो हरियाणा में एकमात्र सदा नीरा नदी कौन सी आएगी भाई? हरियाणा में भाई कौन सी घग्गर नदी की एक सहायक नदी है? सीधा सा प्रश्न पूछा है, घग्गर नदी की सहायक नदी है चौतांग, सरस्वती, अरुणा या फिर नजफगढ़। तो कौन सी सहायक नदी रहेगी घग्गर की? हरियाणा में 2021 में वायु पतन थे। 2021 में कितने वायु पतन थे भाई बताओ? 2023 लग चुका है, तो 2021 में ये पास्ट का क्वेश्चन हो चुका है। तीन सात नौ उन्नीस। किस संविधान संशोधन के तहत उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को जब रिटायरमेंट की आयु है उसे साठ से बढ़ाकर कितना कर दिया? बासठ कर दिया गया। पहले साठ वर्ष का व्यक्ति क्या होता था? रिटायर होता, यानी रिटायर होता था। तो अब बासठ वर्ष का व्यक्ति क्या है? रिटायर होता है। ये संविधान में संशोधन किया गया है जो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश है उनके लिए। तो कौन सा संविधान संशोधन हुआ भाई? कौन सा संविधान संशोधन हुआ है ये पूछा गया है। पंद्रहवां, पचपनवां या छप्पनवां, सॉरी दोस्तों छियासीवां दिया गया है, इक्कीसवां, पंद्रहवां, पचपनवां, ठीक है ना, छियासीवां, इक्कीसवां, बताओ भाई। निम्नलिखित में से हरियाणा के कौन से नगर को सोने की नगरी कहते हैं भाई? ये क्वेश्चन भी आते हैं। साइकिल नगरी, सोने की नगरी किसको बोलते हैं? अंबाला, सोनीपत, हिसार, रोहतक। किसको सोने की नगरी कहते हैं? शरणायत नगरी कहते हैं। ये क्वेश्चन आते हैं भाई। तो बताओ भाई किसको सोने की नगरी कहा जाता है? निम्नलिखित में से हरियाणा में कौन सी झील भाई एक वन्य अभ्यारण्य है? तो कौन सी झील ऐसी है जो वन्य जीव अभ्यारण्य के नाम से जानी जाती है? बड़खल, दमदमा, बिंडावास, करनाल। हरियाणा की सबसे बड़ी झील भी बताइए वही हरियाणा के जो आपके एग्जाम होते हैं उनमें काफ़ी बार आती है। हरियाणा की सबसे बड़ी झील कौन सी है और हरियाणा में कुल कितने जिले हैं? जो Haryana staff selection commission question पूछता है ना, उसके अकॉर्डिंग बताना भाई।
हरियाणा में मोरनी और टिपरा श्रेणियों की घाटी किसके द्वारा पृथक होती है भाई? कौन सी नदी के द्वारा पृथक है ये? अलग होती है। यमुना नदी, घग्गर नदी, सरस्वती नदी, मारकंडा नदी। तो बताओ साथियों इसका भी सही जवाब क्या बनता है? हरियाणा में वैदिक यानी वैदिक पुराणों की जो नदी है जिसका नाम था दृश्यवती नदी, तो कौन सी नदी का नाम है भाई दृश्यवती नदी? किसको कहा जाता था? सरस्वती, मारकंडा, घग्गर, साहिबी। तो कौन सी नदी का नाम है ये? ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में लाजमी बनते हैं। ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध भाई जब विद्रोह हुआ तो सबसे पहले हरियाणा में कहाँ से शुरुआत हुई? हिसार, रोहतक, अंबाला, महेंद्रगढ़। झट से जवाब देना भाई, बिल्कुल आसान प्रश्न। अठारह सत्तावन की क्रांति की शुरुआत हरियाणा में कहाँ से हुई थी भाई? हरियाणा में कहाँ से अठारह सत्तावन की क्रांति का बुगल बजा? तो ऑल इंडिया रेडियो हरियाणा का सबसे पुराना रेडियो स्टेशन है, कहाँ पे आएगा? All India radio station Haryana का सबसे पुराना रेडियो स्टेशन है, तो कहाँ पे ये? कुरुक्षेत्र, हिसार, अंबाला और आपका रोहतक दिया गया है। हरियाणा में चिश्ती संप्रदाय सिलसिला किसने स्थापित स्थापित किया भाई? चिश्ती सिलसिला किसने चलाया? बाबा फरीद ने, मोहम्मद बख्तियार काकी ने, बू अली शाह ने, शरफुद्दीन ने। तो बताओ भाई किसने चलाया था चिश्ती सिलसिला हरियाणा में, किसने शुरुआत करी? ग्यारहवीं सदी का उल, सॉरी दोस्तों दोबारा से क्वेश्चन को देखो। ग्यारहवीं सदी की उल बुरनी की इतिहास यानी अल बुरनी का इतिहास किताब उल हिंद, ठीक है ना। किताब उल हिंद किसकी पुस्तक है? अल बुरनी की पुस्तक है, ठीक है ना। किताब उल हिंद किसकी पुस्तक है? अल बुरनी की पुस्तक है। तो हरियाणा की प्रसिद्ध झील का इसमें उल्लेख है, कौन सी किताब में? किताब उल हिंद में। तो किताब उल हिंद किसकी पुस्तक है भाई? अल बुरनी की। किसकी है? अल बुरनी की पुस्तक है ये। ग्यारहवीं सदी का दर्पण और शीशा इसको कहा जाता था, ये याद कर लेना। ग्यारहवीं सदी का दर्पण और शीशा किसको कहते हैं? तो किसको बोलते हैं भाई? अल बुरनी को, ठीक है। किताब उल हिंद इसकी पुस्तक थी जिसमें जिक्र हमें मिलता है किसका? बड़खल झील, दमदमा, ब्रह्म सरोवर, कर्ण सरोवर यानी कर्ण झील। तो किसका जिक्र मिलता है भाई? किताब उल हिंद में, जो ग्यारहवीं सदी के दर्पण और शीशे के नाम से जाने जाते थे अल बुरनी, तो उसकी पुस्तक है भाई ये, इसमें जिक्र पूछा है। हरियाणा में भाई वर्षा ऋतु के स्वागत के लिए मनाया जाता है। जब हरियाणा में वर्षा का संकेत होता है तो कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? गणगौर, गुग्गा नवमी, बैसाखी, बैसाखी, दो ऑप्शन दे दिए। तो बताओ भाई हरियाणा में वर्षा ऋतु के स्वागत के लिए मनाया जाता है कौन सा त्यौहार मनाते हैं आप?
कौन सा त्यौहार मनाते हैं भाई? ठीक है। पश्चिम हरियाणा के मैदान पूर्वी हरियाणा के मैदानों से राज्य के पश्चिमी भाग में विभिन्न ऊंचाई और आकार के बहुत से रेतीले टीलों के कारण अलग हैं, जिन्हें हम क्या, क्या कहते हैं? ठीक है, वो क्या कहलाते हैं? घर, बांगर, गागर या प्रयोगित सभी। घर, बा, बांगर, गग्गर, अप्रयोगित सभी। तो पश्चिमी हरियाणा के जो मैदान है वो पूर्वी हरियाणा के मैदानों से राज्य पश्चिमी भाग में विभिन्न ऊंचाई और आकार के बहुत से रेतीले टीलों के कारण अलग हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, ये क्वेश्चन पूछा है। तो भाई इस पहाड़ी ने हरियाणा को काफ़ी प्रसिद्धि दिलाई, क्योंकि यह माना जाता है कि च्यवन ऋषि ने कई वर्षों तक यहाँ पर तपस्या की, समय बिताया। च्यवन ऋषि यहाँ पे आए थे। कौन सी पहाड़ी पे च्यवन ऋषि आए थे भाई? मोरनी पहाड़ी, डोसी पहाड़ी या गोकलगढ़ में या प्रयोगित, इनमें से कोई नहीं। और वो पहाड़ी कहाँ पे आती है ये भी बताना भाई, कहाँ पे वो पहाड़ी पड़ती है जहाँ पे च्यवन ऋषि का क्या हुआ था, आगमन हुआ था। हरियाणा की साहित्य अकादमी किसके द्वारा प्रकाशित पत्रिका भाई? हरियाणा साहित्य अकादमी के द्वारा प्रकाशित पत्रिका कौन सी आएगी? हरियाणा संवाद, हरिगंधा, रजनीगंधा, उभरता हरियाणा। निम्नलिखित में से हरियाणा के लोगों द्वारा बोली जाने वाली महत्वपूर्ण बोली नहीं है, ठीक है ना, महत्वपूर्ण बोली नहीं है भाई जो हरियाणा के लोग नहीं बोलते। कौन सी? बांगड़ी, बांगरू, पंचड़ी, कच्छी बोली। हरियाणा में 1845 के लाडवा विद्रोह को किसने लीड किया, किसने नेतृत्व किया? जोध सिंह ने, अजीत सिंह ने, जोबित खान ने, प्रताप सिंह ने। लगभग मैं ये कम्युनिटी में डाल चुका हूँ क्वेश्चन, अगर आप नहीं देखते तो उसमें मेरा खोट नहीं है दोस्तों, आप देखा करो। आपको जो क्वेश्चन या, याद होते हैं उनको भी आप प्रैक्टिस करते रहें, क्योंकि एग्जाम टाइम ऐसा प्रेशर बनता कई बार कि आपके जो इजी क्वेश्चन है वही गलत हो जाते हैं, तो इसलिए आप इनको हल्के में मत लेना, ठीक है ना। कई बार ऑप्शन के हिसाब से अठारह सौ तिरतालीस, पैंतालीस ऐसे ऑप्शन फंसा देते हैं और आप और टिक कर देते हैं। तो आप प्रैक्टिस लगाया करो, प्रैक्टिस लगाओगे जितना उतने ही आपके लिए आसान हो जाएंगे। इनमें से कौन सा हरियाणा का सबसे पुराना लोक नृत्य है? तो हरियाणा का सबसे पुराना लोक नृत्य पूछा है, तो बताओ साथियों हरियाणा का सबसे पुराना लोक नृत्य कौन सा है? घूमर सांग, गोड़िया धमाल सबसे प्राचीन है भाई ये। हरियाणा के गठन के समय जिलों की संख्या, ये क्वेश्चन तो वैसे बता दो, पूछने वाले क्वेश्चन नहीं है, लेकिन पूछते हैं भाई हरियाणा में। हरियाणा में महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? कौन सी अकादमी महर्षि वाल्मीकि पुरस्कार को देती है? हरियाणा संस्कृत अकादमी, हरियाणा पंजाबी साहित्य अकादमी, हरियाणा उर्दू अकादमी, हरियाणा हिंदी अकादमी। ये भी हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा एग्जाम में पूछा जा चुका है, आपके सामने है। तो मैं कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं करवाना चाह रहा जो आपके लिए ज़रूरी न हो। तो मेरी इम्पोर्टेंस यही रहती है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करें, पिछले एग्जामों में आए हुए क्वेश्चनों को प्रैक्टिस करें। बच्चे ये भी शिकायत करते हैं कि सर ये क्वेश्चन बिल्कुल बेसिक हैं। जब तक आप बेसिक चीज़ों को नहीं पकड़ेंगे तो आप मजबूत चीज़ें कैसे कर पाएंगे, ये भी आप देख लीजिए भाई, ठीक है ना। एकदम आप पैड़ा पे चढ़ने की वो मत करो कि आप सीधे डायरेक्ट चढ़ जाओगे, आप स्टार्टिंग से नीचे वाली पैड़ी से शुरुआत कीजिए, ठीक है ना। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाहता हूँ? आप बेसिक चीज़ों को भी हल्के में मत लिया करो, ये भी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। और कोई चीज़ बेसिक नहीं होती सीखने वाले के लिए, सारी की सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट होती है। तो भारत का एकमात्र और पहला डिजाइन विश्वविद्यालय हरियाणा के किस जिले में है भाई? तो ये क्या है, भारत का एकमात्र है भाई जो पहला डिजाइन विश्वविद्यालय बनाया गया है, कहाँ पे? सोनीपत, गुरुग्राम, रेवाड़ी, हिसार। तो बताइए भाई इसका भी सही जवाब क्या आएगा। तो आज का अंतिम प्रश्न देख लेते हैं साथियों। निम्नलिखित में से हरियाणा के किस जिले में राष्ट्रीय जीव अनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो स्थित है? मैंने इसकी एक ट्रिक भी बताई थी, अगर आपने क्लासें देखी है तो आपको पता होगा राष्ट्रीय जीव अनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो कहाँ पे है। गुरुग्राम, फरीदाबाद, करनाल, कुरुक्षेत्र। जवाब दीजिए भाई इसका सही जवाब क्या आएगा? राष्ट्रीय जीव अनुवांशिकी संस्थान ब्यूरो कहाँ पे आएगा, ठीक है ना। तो आज की क्लास में हमने 730 तक कर लिए हैं। तो भाई अब भी दोबारा से कह रहा हूँ मैं, अगर आपको पीडीएफ की ज़रूरत है पीडीएफ लीजिए, एक बार आप क्लासों का रिव्यू ज़रूर कीजिए, यानी प्ले लिस्ट में जाकर अच्छी तरीके से क्लास को देखिए, बाद में आप पीडीएफ को लीजिए। तो जो साथी फर्स्ट टाइम आए हैं वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय Bharat, best of luck, stay home.